अपने नेता जी की इस तस्वीर जिसमें उनके साथ एक महीला कैप्टन है कभी न कभी जरूर देखी होगी पर क्या आपको पता है कि ये महीला कौन थी और उनका आजाद हिंद फौज से क्या नाता था 24 अक्टूबर 1914 को मदरास में लक्ष्मी शहगल का जन्म हुआ उनके पिता डॉक्टर स्वामी नातन चेन्नई के नामी वकील थे स्कूली पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद लक्ष्मी ने मेडिकल की पढ़ाई शुरू करी और 1928 में मदरास मेडिकल कॉलेज से पास आउट होकर एक डॉक्टर बनी अपनी किताब My Days in the Indian National Army में लक्ष्मी शाहगल ने लिखा है कि दृतिय विश्वुद के दौरान अंग्रेजी सेना में डॉक्टर्स की भरती हो रही थी लक्ष्मी अंग्रेज सेना का हिस्सा नहीं बनना चाती थी सिंगापूर में उनके कुछ रिष्टदार थे और लक्ष्मी वहीं जाकर प्राइवेट मेडिकल प्राक्टिस शुरू करी जहां सिंगापूर के लोगों के साथ साथ वहां रह रहे बहुत से दक्षिन भारती मूले के लोगों को भी सेवा करने का उनको अफसर मिला पर उनके जीवन में असल मोर्ट तब आया जब 8 दिसंबर उन्नेसोइक्तालिस के दिन जापान ने सिंगापूर पर आकरमन किया राजबियारी बोस भी जापानी फॉस के साथ थे और उन्होंने सभी भारतियों को भारत माता को अजाद कराने के लिए लीग में शामिल होने की अपील करी और इसी अपील पर लक्षमी लीग में शामिल हो गई